आप लोगों का मेरे चैनल पर स्वागत है। तो आज मैं आप लोगों के लिए एक लेडीज़ जूती का वीडियो लाई हूँ जो कि थंब वाला है। और इसके लिए मैं देखिए फ्रेंड्स दो कलर का ऊल ली हूँ और इसमें मैं उनचास फंदे डालकर उल्टा उल्टा बुनी हूँ। तो आपको टोटल एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ। तो देखिए फ्रेंड्स टोटल आपको बीस सिलाई बुनकर यहाँ पर कंप्लीट करना है। और ये ऊपर में आप लोग बॉर्डर अपने हिसाब से दे सकते हैं। यहाँ पर आप लोग चाहे तो दो उल्टा दो सीधा या एक उल्टा या एक सीधा का आप लोग बॉर्डर बना सकते हैं। और आपको चाहे आप अगर चाहें तो यहाँ पर दो उंगली भी बॉर्डर बना सकते हैं, चार उंगली भी बना सकते हैं और तीन उंगली भी बना सकते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स उसके बाद मैं यहाँ पर डिजाइन डाली हूँ और यहाँ पर मैं उनचास फंदे को उसके बाद यहाँ पर जब ये कंप्लीट हो जाएगा बॉर्डर, उसके बाद आप लोग यहाँ पर दो सिलाई सीधा उल्टा बुनकर कंप्लीट करिएगा और फिर यहाँ पर दूसरे कलर का ऊल ज्वाइंट कीजिएगा। तो मैं एक बार यहाँ पर डिज़ाइन बना चुकी हूँ, तो उसके बाद मैं आप लोगों को आगे डिज़ाइन बता रही हूँ। तो फ्रेंड्स पहली सिलाई मैं आपको यहाँ पर समझा देती हूँ, जो आप यहाँ पर तेईस तेईस फंदे आधे भाग में कीजिएगा, तेईस फंदे इस सिलाई पर और तेईस फंदे इस सिलाई पर और तीन फंदे आपको बीच में रखने हैं। तो आपको इस तीन फंदे में कैसे डिज़ाइन बनाना है तो फिर मैं आपको अगली सिलाई में बता रही हूँ। तो प्लीज़ फ्रेंड्स आप लोग वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। और इसके लिए मैं नौ नंबर की सिलाई ली हूँ, तो आप लोग नौ नंबर या दस नंबर की सिलाई दोनों में से किसी भी सिलाई को यूज कर सकते हैं। और फोर नंबर फोर प्लाई में आप लोग उल लीजिएगा। तो फ्रेंड्स दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह सोलह सत्रह अठारह उन्नीस बीस इक्कीस बाईस तेईस चौबीस पच्चीस। फिर हम इधर फंदे गिन लेंगे। तो दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह सोलह सत्रह अठारह उन्नीस बीस इक्कीस बाईस तेईस चौबीस पच्चीस। तो फ्रेंड्स अभी यहाँ पर हमको छब्बीस सत्ताईस, फिर दो फंदे इधर लेने हैं, तो हम सत्ताईस फंदे को इस सिलाई पर बुनकर कंप्लीट करेंगे और फिर एक फंदे को इस तरह से उतारेंगे बिना बुने हुए और ये बीच वाले फंदे में हम डिजाइन बनाएंगे। तो इस तरह से पहले हम एक सीधा बुनेंगे, फिर ऊल को आगे लाएंगे, फिर एक और सीधा बुनेंगे, तो यहाँ पर तीन फंदे हो जाएंगे, फिर ऊल को आगे लाएंगे, फिर यहाँ पर पांच फंदे हो जाएंगे, फिर ऊल को आगे लाएंगे, एक और सीधा बुनेंगे तो ये सात फंदे बन जाएंगे और फिर एक बार आगे लाकर फिर हम एक सीधा बुनेंगे। तो इस तरह से एक फंदे में आपको नौ फंदे बनाने हैं और फिर इसको आपको सिलाई पर से नीचे गिरा देना है, फिर इसको आपको उतारना है और यहाँ पर सत्ताईस फंदे को आपको सीधा बुनकर कंप्लीट करना है। तो इसी तरह से फ्रेंड्स आपको डिज़ाइन बनाने हैं। तो इस सॉक्स में पांच बार डिज़ाइन बनेंगे। तो पहली सिलाई में आप लोगों को समझ आ गया होगा जो ये कैसे डिज़ाइन बनेगा। तो इस तरह से इस सिलाई को बुनकर आप लोग कंप्लीट कीजिए। फ्रेंड्स उल्टी सिलाई में आपको फिर जो सत्ताईस फंदे हम बुने हुए हैं उसको आपको इस तरह से उल्टा बुनना है इसी कलर से। तो उल्टी सिलाई में यही ऊल है तो इसके लिए आपको कोई झंझट नहीं करना है। सत्ताईस फंदे हम उल्टा बुनेंगे और जब हम बीच में आएँगे तो जो हम एक फंदे को उस साइड से उतारे थे, उसको फिर हम इसी तरह से उतार लेंगे। पहले ये हम सत्ताईस फंदे को उल्टा बुनकर कंप्लीट करेंगे। इसको हम यहाँ पर इस तरह से उतारेंगे, फिर ऊल को हम इस तरह से आगे ले जाएँगे और ये जो नौ फंदे हम बनाए हैं डिज़ाइन, इसको हम इस तरह से सीधा बुनेंगे। एक, दो, फिर तीन तीन के बाद यहाँ पर चार फंदे हैं, चार, पाँच, फिर यहाँ छः, फिर सात, फिर यहाँ पर दो फंदे और बचे हैं, आठ, फिर नौ। फिर हम ऊल को अपनी तरफ़ लाएँगे और इस बिना बुने हुए को इस तरह से फिर हम उतारेंगे और फिर ये जो बाकी बचे हुए फंदे हैं इसको हम उल्टा बुनकर कंप्लीट करेंगे। तो उल्टा बुनने के बाद फिर आपको ग्रीन कलर से चार सिलाई सीधा उल्टा बुनकर कंप्लीट करना है सारे फंदों को और फिर चार सिलाई के बाद फिर आपको इस डिज़ाइन को रिपीट करना है। तो फ्रेंड्स, ये सॉक्स में पाँच, छः और सात नंबर पैर के लिए बता रही हूँ। तो आप लोगों को इसमें पाँच बार इस डिज़ाइन को बनाकर कंप्लीट करना है और उसके बाद आपको फिर चार सिलाई बुनकर आधे आधे भाग में फंदे को बांटना है।
तो देखिए फ्रेंड्स, पाँच बार इसमें मैं डिज़ाइन बना ली हूँ और उसके बाद इसको आधे आधे भाग में फंदे को बांटी हूँ। तो यहाँ पर पैंतालीस फंदे आपको इस सिलाई पर रखना है, चौवालीस फंदे आपको इस सिलाई पर रखना है और दोनों तरफ़ से आपको उल्टा उल्टा बुनकर कंप्लीट करना है। इस तरह से आगे से भी उल्टा बुनिएगा। अगर आप लोगों को सीधा बुनने में अच्छा लगता हो तो आप लोग दोनों तरफ़ से सीधा सीधा बुनिएगा और इस तरह से आपको उल्टा बुनकर यहाँ पर कंप्लीट करना है। तो देखिए फ्रेंड्स, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः। तो इस तरह से आपको जब आगे से आठ बार ये दिखने लगे उल्टा उल्टा तो फिर आपको उल्टी तरफ़ से दो फंदे का एक करते हुए आपको इसको बंद कर देना है और फिर आपको दूसरी तरफ़ ऊल को ज्वाइंट करके उसके बाद दूसरा तरफ़ भी सेम इसी तरह से बुनकर कंप्लीट करना है। तो फ्रेंड्स, इसी तरह से आप लोग दूसरे दूसरे पैर का भी किया है, नहीं बनता है। तो फ्रेंड्स, आपको दूसरे पैर का भी इस तरह से सेम बनाते हुए कंप्लीट करना है इस थंब वाले सॉक्स को। और आगे मैं आपको इस सॉक्स को कैसे आप लोग सिलिएगा सो बताऊंगी। तो इस तरह से फ्रेंड्स, जैसे मैं आपको बताई हूँ उस तरह से आप लोग पहले इसको बुनकर कंप्लीट करिएगा, तो उसके बाद मैं आपको इसको सिलना बताऊंगी। ये सॉक्स बनकर अब कंप्लीट हो गया है, तो मैं इसको आपको अब सिलना बताऊंगी। तो आप लोग सुई में इस तरह का
इस कलर का ऊल डालकर उसके बाद आप लोगों को इस तरह से इसको मोड़ना है और फिर आपको यहाँ से ऊपर से पहले सिलाई स्टार्ट करना है इस तरह से। तो पहले हम यहाँ बॉर्डर को मिलाएंगे। और यहाँ तक इसको सिल लेंगे। और फिर देखिए फ्रेंड्स, इसको यहाँ पर आपको लाइन बाय लाइन मिलाते हुए इस तरह से आपको यहाँ से लेकर यहाँ तक इसको सिलकर कंप्लीट करना है। और फिर हम इसको यहाँ से लेकर यहाँ तक कंप्लीट करेंगे। और फिर यहाँ पर आपको इस तरह से नाप लीजिएगा, जो आपको तीन उंगली छोड़कर ये ये यहाँ पर हम थंब बनाएंगे तो इसको यहाँ पर इतना तक छोड़ देंगे तीन उंगली नाप कर। और यहाँ पर बाकी जो बचा हुआ है पार्ट, इसको आप लोग यहाँ से लेकर यहाँ से लेकर यहाँ तक आप लोग सिल लीजिएगा। तो मैं यहाँ तक सिल लेती हूँ, उसके बाद आपको आगे दिखाऊंगी। तो देखिए फ्रेंड्स, मैं यहाँ तक इसको सिल ली हूँ और उसके बाद आपको यहाँ पर इसको इस तरह से पकड़ना है और फिर हम यहाँ पर बीच में पहले इस तरह से सिलेंगे और फिर इस साइड में इसको यहाँ पर सिलते हुए आएंगे। दोनों को आपको इस तरह से फोल्ड करना है। फिर यहाँ तक हम सिलते हुए ये सॉक्स बनकर अब कंप्लीट हो जाएगा थंब वाला। तो यहाँ तक हम आने के बाद फिर यहाँ से वापस मुड़ जाएंगे। देखिए फ्रेंड्स, फिर हम यहाँ वापस इसको दोबारा सिलते हुए यहाँ तक आएंगे और फिर आपको इस साइड इस तरह से सिलकर कंप्लीट कर लेना है। तो ये मेरा सॉक्स बनकर कंप्लीट हो जाएगा। तो फिर आपको यहाँ तक इसको सिलना है। अगर आप लोगों को अपने तरीक़ा से सिलना हो तो अपने तरीक़ा से इस तरह से इसको सिलिएगा। तो फिर मैं इसको वापस दोबारा सिलूँगी। अभी इसका पक्का सिलाई नहीं हुआ है तो मैं इसको दोबारा सिल लेती हूँ, उसके बाद आपको सीधा करके दिखाऊंगी। फ्रेंड्स, ये सिलने के बाद मैं आप लोगों को सीधा करके दिखा रही हूँ। तो इस तरह से ये आपका सॉक्स बनकर दिखेगा।
और ये इसमें आप लोग पैर डालकर पहन कर देखिएगा तो ये आपका ठीक हो जाएगा। तो फ्रेंड्स, अगर डिज़ाइन आप लोगों को अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को एक दूसरे के साथ शेयर करें। अगर कहीं भी आपको समझने में दिक्कत हो तो मुझे आप लोग कमेंट करके पूछ सकते हैं। तो मैं वीडियो को यहीं समाप्त करती हूँ। Thanks for watching my video.